नमस्कार, डेली Editorial Analysis से संबंधित आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो के अंतर्गत हम जिस पर चर्चा करने वाले हैं वह है एक article, और उस article का शीर्षक है the nature of the future, और यह article बेस्ड है कॉप 28 पर, और यह article जीएस पेपर 3 में एनवायरनमेंट और बायोडायवर्सिटी के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। तो इस article की शुरुआत इस पर होती है कि कॉप 28 की बैठक जो कहां पर हुई, दुबई में, और यह बैठक संपन्न हो चुकी है। और जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन या यूएनएफसीसीसी, इसके कॉप 28 के अंतर्गत कुछ सकारात्मक परिणाम सामने आए हैं। वो कौन-कौन से सकारात्मक परिणाम हैं, जरा उस पर नजर डालते हैं। पहली बात तो ये कि यह पहला कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है जिसमें सभी देशों ने यह स्वीकार किया है कि उन्हें अब केवल उत्सर्जन से नहीं निपटना है, बल्कि उत्सर्जन के उस स्रोत से भी निपटना है जिससे उत्सर्जन हो रहा है। मतलब ध्यान पूरी तरह से केंद्रित है किस पर, जीवाश्म ईंधन पर। अब यहां पर यह बात है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में अगर हम देखें या वैश्विक क्रियाकलाप में अगर हम देखें तो ऊर्जा की जितनी भी जरूरतें हैं उन जरूरतों को कौन पूरा कर रहा है, जीवाश्म ईंधन। ये काफी महत्वपूर्ण पहल है और इसमें उद्देश्य यह है कि अगर हम जीवाश्म ईंधन से निपटते हैं तब जाकर 2050 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन के लक्ष्य को हासिल किया जा सकेगा। उसके बाद आगे देखिए, कुछ विश्वसनीय लक्ष्य को निर्धारित किया गया है। क्या? तो नवीकरणीय ऊर्जा की स्थापित क्षमता को 3 गुना बढ़ाना है और बढ़ाकर 11,000 गीगावाट करना है। उसके अलावा 2030 तक ऊर्जा दक्षता लाभ की दर को जो मौजूदा 2% है उससे दुगुना कर कर 4% वार्षिक करना। ऊर्जा दक्षता लाभ का मतलब यहां पर यह होता है कि जिस भी ऊर्जा के साधनों का प्रयोग अभी हम कर रहे हैं तो वह काम हमें क्या करना है, कम ऊर्जा के इस्तेमाल के द्वारा करना है। और हमें यह पता है कि भारत इन दोनों क्षेत्रों में अभी एक अग्रणी धावक है, या हम यूं कहें कि अग्रणी राष्ट्र है। और वहीं पर यह है कि पहली बार परमाणु ऊर्जा को हाइड्रोजन की तरह स्वच्छ ऊर्जा स्रोत के रूप में लाने की बात कही गई है, और यह भी वह क्षेत्र है जिस पर भारत वर्तमान में अपना ध्यान केंद्रित कर रहा है। उसके अलावा देखिए क्या महत्वपूर्ण परिणाम रहे हैं, वह यह है कि विभिन्न क्षेत्रों में जलवायु से संबंधित एक्शन के लिए, कार्रवाई के लिए, जलवायु परिवर्तन के शमन के लिए पहल अपनाने, मतलब इनिशिएट करने, प्लेस करने या प्रतिज्ञा करने और लक्ष्य निर्धारित करने के लिए जो भी इच्छुक देश हैं उन इच्छुक देशों ने हाल के कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में एक साथ आने की उनकी अपनी एक प्रवृत्ति रही है। अब जैसे एग्जांपल ही देख लीजिए, कॉप 26 ये कहां हुआ था, ये हुआ था ग्लासगो में। तो वहां पर मीथेन उत्सर्जन को कम करने के लिए अमेरिका के नेतृत्व में एक पहल की गई। उसके बाद कॉप 28 की अगर हम बात करें तो इसमें क्या है कि हमें देखते हैं एक कोल अलायंस और फिर 28 देशों का एक परमाणु ऊर्जा समूह, और इसका लक्ष्य क्या है, 2030 तक परमाणु ऊर्जा क्षमता को 3 गुना करना। लेकिन आपको बता दें कि भारत आमतौर पर ऐसे समूह से अपने आप को दूर करता है, क्योंकि भारत का यह मानना है कि यूएनएफसीसी के द्वारा अपनाए गए सर्वसम्मति लक्ष्य पर ही चलना ज्यादा बेहतर है, क्योंकि इसी से जलवायु परिवर्तन जो हो रहे हैं उसको कम किया जा सकता है। और देखिए क्या महत्वपूर्ण इसमें विकास हुआ है। सम्मेलन में जलवायु परिवर्तन को स्वास्थ्य और खाद्य सुरक्षा पर प्रतिकूल प्रभाव और जैव विविधता के नुकसान से स्पष्ट रूप से जोड़ा गया है, जो कि स्वागत योग्य कदम है। अब आते हैं हम इस पर कि इन महत्वपूर्ण कदमों को उठाने के बाद क्या जलवायु परिवर्तन से संबंधित चिंताएं खत्म हो गई है? बेशक नहीं। article में इन सबको एक एक कर रेखांकित किया गया है। चिंताओं के रूप में यह कहा गया है कि सम्मेलन में प्रस्तुत किया गया पहला वैश्विक स्टॉक टेक जो इन चिंताओं को स्पष्ट रूप से उभारता है। अगर हम ग्लोबल स्टॉक टेक की बात करें तो पेरिस समझौते के तहत यह एक समीक्षा तंत्र के रूप में इसे स्थापित किया गया और यह हर पांच साल में होता है। अगर हम देखें तो 2018 ईस्वी में यह अस्तित्व में आया यहां पर, और 2018 के बाद पांच साल की बात करें तो यह है मौजूदा वर्ष 2023 और फिर यह आएगा 2028 ईस्वी में। और ग्लोबल स्टॉक टेक इस बात का गहन मूल्यांकन करता है कि जो देश हैं वो पेरिस समझौते के लक्ष्यों की दिशा में कितनी प्रगति कर रहे हैं, और जो लक्ष्य वह क्या है? लक्ष्य है देशों को पूर्व औद्योगिक युग की तुलना में ग्लोबल वार्मिंग को 2 डिग्री सेल्सियस से नीचे करना, और आदर्श स्थिति क्या हो सकती है तो 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने के लिए उनको प्रतिबद्ध करना। लेकिन ग्लोबल स्टॉक टेक से संबंधित जो निष्कर्ष हैं, जो रिपोर्ट है, वह निराशाजनक है। वह कैसे, आइए देख लेते हैं। वह इस तरीके से है कि स्टॉक टेक में शामिल जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल, जिसे हम संक्षेप में कहते हैं आईपीसीसी, तो इसकी जो नवीनतम मूल्यांकन रिपोर्ट है उसके अनुसार यहां पर यह है कि देशों के द्वारा यूएनएफसीसीसी को दिए गए वर्तमान राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान, जिसे हम संक्षेप में कहते हैं एनडीसी, को अगर पूरी तरह से लागू भी किया जाता है तो 2019 की तुलना में 2030 तक global green house gas emission या उत्सर्जन में केवल 2% की कमी आएगी। यहां पर हमने क्या देखा, एनडीसी या राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान, तो यह एक गैर बाध्यकारी राष्ट्रीय योजना है, मतलब यह राष्ट्रों पर बाध्यकारी नहीं है और यह जलवायु परिवर्तन समन पर प्रकाश डालती है। उसके बाद यह जो राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान है यह ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कटौती के लिए जलवायु संबंधित लक्ष्य को शामिल करता है। और एक बात यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि जो रिपोर्ट आई है उसमें यह बात कही जा रही है कि 2025 तक वैश्विक उत्सर्जन जो है वह अपने चरम पर पहुंचेगा और 2025 में अब ज्यादा समय भी नहीं है, केवल 2 साल है। अब देखिए कि 2050 तक अगर वैश्विक तापमान वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने की अगर बात की जाए तो उसके 50% भी संभावना के लिए वैश्विक उत्सर्जन को 2030 तक तैंतालीस प्रतिशत और 2035 तक 60 प्रतिशत तक कम करना होगा। और यह अंतर काफी बड़ा है और इसे प्राप्त करना अभी वाकई में ऐसा लगता है कि यह एक सपना रहेगा। वह इसलिए क्योंकि पहले से ही पूर्व औद्योगिक काल की तुलना में वैश्विक औसत तापमान में 1.1 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो चुकी है। साथ ही साथ अगर हम आगे देखें तो जो विकासशील देश हैं, अगर विकासशील देश अपनी एनडीसी उपलब्धि को हासिल करना चाहते हैं तो उसके लिए भी उन्हें विकसित देशों से वित्त और प्रौद्योगिकी सहायता लेनी होगी, मतलब उनकी निर्भरता विकसित देशों पर होगी वित्त की और प्रौद्योगिकी सहायता की। लेकिन अभी तक का अगर हम रिकॉर्ड देखें विकसित देशों के द्वारा इस पर मदद की तो वह काफी खराब है। वह इसलिए है क्योंकि 2009 में विकसित देशों ने एक प्रतिज्ञा ली, एक प्रतिबद्धता जताई। वह यह जताई कि विकासशील देशों द्वारा जलवायु कार्रवाई का समर्थन करने के लिए विकसित देशों के द्वारा प्रतिवर्ष 100 बिलियन डॉलर की राशि उन्हें प्रदान की जाएगी। लेकिन यह आंकड़ा अभी भी हासिल नहीं किया गया है। वह इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि 2021 के लिए ओईसीडी ने यह दावा किया कि 89.6 बिलियन डॉलर जो है वह विकसित देशों के द्वारा विकासशील देशों को दिया गया है। लेकिन इस पर सभी देशों ने आपत्ति दर्ज की, खासकर विकासशील देशों ने, क्योंकि ऑक्सफैम के द्वारा जारी जो आंकड़े हैं वह यह कहते हैं कि मात्र यह राशि 25 बिलियन डॉलर है। और अगर भारत की बात करें तो भारत के भी वित्त मंत्रालय ने इसी राशि के आसपास अनुमान लगाया था। तो यह जो विकसित देश कह रहा है कि उसने 2021 में 89.6 बिलियन डॉलर की मदद की है, यह सरासर गलत है। और अगर हम आगे देखें तो 2024 में जो कॉप की बैठक होगी उसमें 2025 और उससे आगे की अवधि में जलवायु वित्त पर 100 अरब डॉलर प्रति वर्ष की सीमा के साथ बातचीत इस पर शुरू होगी। लेकिन, लेकिन यहां पर यह है कि आईपीसीसी की रिपोर्ट से यह पता चलता है कि विकासशील देशों को पर्याप्त धन उपलब्ध कराए जाने की उम्मीद कम है। वह क्यों है उसका देखिए। पहला तो यहां पर यह है कि आईपीसीसी रिपोर्ट का यह अनुमान है कि अब से लेकर 2030 के बीच में अगर विकासशील देश अपने एनडीसी को लागू करते हैं तो उन्हें अगले सात वर्षों तक 5.8 से 5.9 ट्रिलियन या लगभग 800 बिलियन प्रतिवर्ष की आवश्यकता होगी। और अकेले जलवायु अनुकूलन के लिए इसी अवधि में मतलब सात वर्ष में प्रति वर्ष या लगभग 215 से तीन सौ सत्तासी डॉलर बिलियन की आवश्यकता होगी। अनुकूलन का मतलब यहां पर है जलवायु परिवर्तन के प्रभाव के लिए तैयारी करना और उसे कम करना। और अनुकूलन कोष में अभी तक केवल 188 मिलियन राशि ही दी गई है, तो देख लीजिए कितना बड़ा अंतर हमें यहां पर देखने को मिलता है। साथ ही साथ कॉप 28 में एक कोष की बात की गई, वह है हानि और क्षति कोष, मतलब लॉस एंड डैमेज फंड, तो इसको स्थापित किया गया। अब यह है कि काफी महत्वपूर्ण है, काफी सकारात्मक यह प्रयास है, लेकिन अब यहां पर यह है कि जो इन्होंने प्लेज लिया है, जो इन्होंने प्रतिज्ञा ली है उसमें राशि जमा करने की, तो वह राशि अभी तक मात्र सात सौ सत्तर दशमलव 6 मिलियन डॉलर ही हुआ है। और लॉस एंड डैमेज फंड का उपयोग किया जाएगा उन देशों को देने में जो जलवायु परिवर्तन से प्रभावित होंगे। अब यहां पर यह है कि यह देखते हुए कि अधिकांश विकसित अर्थव्यवस्थाएं कम विकास और मुद्रा स्फीति के दबाव से पीड़ित हैं, तो यह सोचना वाकई में एक भ्रम की स्थिति डालता है कि अगले कुछ वर्षों में यह विकसित देश विकासशील देश की जलवायु परिवर्तन से अगर वो प्रभावित होते हैं तो उसकी भरपाई के लिए वो वित्तीय मदद कर पाएंगे। लेकिन इन सब के बावजूद कॉप 28 थोड़ी सी एक आस तो जगाता है, जिसमें सभी ने स्वीकार किया है कि जलवायु परिवर्तन को अब जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी कम करना है। लेकिन इसमें एक बात और भी ध्यान रखनी होगी सबको कि जलवायु परिवर्तन उस बड़ी पारिस्थितिक चुनौती का केवल एक घटक है जिसका दुनिया सामना कर रही है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन के साथ साथ अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग चुनौतियां आ रही है। स्वास्थ्य संबंधी चुनौतियां, खाद्य सुरक्षा संबंधी चुनौतियां, ये भी उसके साथ शामिल है। इसका मतलब यहां पर यह है कि एक डोमेन या एक क्षेत्र में हस्तक्षेप का अन्य डोमेन पर प्रतिक्रिया प्रभाव पड़ता है। तो होना यहां पर यह चाहिए कि क्रॉस डोमेन और क्रॉस डिसिप्लिनरी दृष्टिकोण अपनाने के अलावा अब हमारे पास कोई विकल्प नहीं है। केवल और केवल जलवायु परिवर्तन पर ही फोकस्ड होकर काम करना यह अब समय की मांग नहीं है। हां, यह जरूर कहा जा सकता है कि कॉप 28 ने इस दिशा में कम से कम थोड़ा तो इशारा किया है। तो इस प्रकार डेली Editorial Analysis में हमने कॉप 28 से निकले हुए महत्वपूर्ण परिणामों और अभी भी मौजूद चिंताओं पर एक नजर डाली। इसके साथ ही एडिटोरियल से संबंधित इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.